बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो facebook का इस्तेमाल जानते होंगे, बल्कि facebook जो है वो अब हमारी ज़िंदगी का एक बहुत अहम जो है वो हिस्सा बन चुका है। और हो सकता है आपके नॉलेज में ये बात ना हो कि facebook ने अपना एक फ़ीचर जो है वो चेंज कर दिया है। और वो कौन सा फ़ीचर है जो facebook ने चेंज किया है? आपका डाटा जो है वो मुसलसल facebook में जो है वो सेव हो रहा है। और वो कौन सा डाटा सेव हो रहा है जो आप facebook यूज़ कर रहे हैं? उसके अलावा जब आप facebook यूज़ नहीं कर रहे होते, आप कोई भी सॉफ्टवेयर या आप किसी वेबसाइट को सर्च कर रहे हैं तो वो सारा डाटा भी आपका इसमें सेव हो रहा होता है। आपने सिंपली ये चेक करने के लिए कि आपका डाटा जो है वो facebook में सेव हो रहा है या नहीं हो रहा, आपने सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपने यहाँ पे आ जाना है your facebook information. बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि हमें पता ही नहीं होता और हमारा डाटा जो है वो सेव हो रहा होता है, वो हमारा डाटा कहीं और देखा जा रहा होता है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही अहम न्यूज़ है। आपने सिंपली क्या करना है, जो है आपने अकाउंट सेटिंग के अंदर आना है और यहाँ पे आपने जो है your facebook information देखें, access your information, activity log, और नेक्स्ट पे देखें वही वाला फीचर है जिसकी मैं बात कर रही हूँ। यहाँ पे आपने सिंपली ऑफ facebook activity के अंदर आना है और यहाँ से आपने क्या करना है, off Facebook activity includes information that business, हाँ जी देखें आपकी इंफॉर्मेशन जो है that business and organizations share with us about your interactions with them such as visiting their apps और वेबसाइट्स। आप जिन जो है वो वेबसाइट्स और ऐप्स पे विज़िट कर रहे होते हैं वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है facebook अपने डेटाबेस में सेव कर लेता है। ठीक है, अब यहाँ पे जितनी भी इंफॉर्मेशन होंगी आपकी वो सारी की सारी जो है वो यहाँ पे सेव हो चुकी होंगी और वो यहाँ पे जब आप इसको ओपन करेंगे तो वो आपको शो हो रही होंगी। जबकि मैंने जो है अपनी इंफॉर्मेशन यहाँ से जो है वो डिलीट कर दी है। सिंपल, अगर आपकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे नज़र आ रही है, आपने क्लियर हिस्ट्री पे क्लिक करना है। क्लियर हिस्ट्री जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन होंगी वो सारी की सारी रिमूव हो जाएंगी। हाँ जी, अब आपकी इन्फॉर्मेशन यहाँ से तो क्लियर हो जाएंगी, लेकिन नेक्स्ट आप अगर ये चाहते हैं कि नेक्स्ट फ्यूचर में भी कभी facebook जो है वो आपकी इंफॉर्मेशन को अपने पास सेव ना करे, तो आपने सिंपली क्या करना है, मोर ऑप्शंस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने मैनेज फ्यूचर Activities पे क्लिक करना है। हाँ जी, आपके पास जो है वो ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। आपने सिंपली मैनेज फ्यूचर एक्टिविटी पे क्लिक करना है।
जब आप manage future of Facebook activity पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पेज कुछ यूँ शो हो रहा होगा, ठीक है। आपने सिंपली क्या करना है, इसको यहाँ से डिसेबल कर देना है, ठीक है। अब आपका पेज जो है वो सिंपली जो है वो डिसेबल हो गया है। अब आपको कोई भी इंफॉर्मेशन जो भी जो भी facebook अपने पास सेव करना चाहेगी तो वो आपकी इंफॉर्मेशन जो है वेबसाइट्स की या वो पेजेस या सॉफ्टवेयर जिनको आप विज़िट कर रहे होते हैं वो यहाँ facebook के अंदर सेव नहीं होंगी। हाँ जी, बाद में जो है वो आपको ऐसा पेश हो रहा होगा। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए इस पेज को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।